Hello everyone, काफी अची vacancy की बात करने वाले हैं, इस वीडियो में school teachers vacancy आई है, जिसमें pre primary teachers, primary teacher, trained graduate teacher और post graduate teachers की vacancy निगाली गई है salary के साथ में आप लोगों को allowances भी मिलेंगे as per central government के according तो यहाँ पर salary जो भी यहां mention की गई है, इसे अधिक ही salary आप लोगों को मिलने वाली है school की अगर main website पर जाकर check करेंगे, विग्यापन भी आपको वहीं मिलेगा और application form भी आप लोगों को वहीं पर मिलेगा कैसे जो है apply करना है, सारी detailed information इस वीडियो में आप लोगों को provide करवाई जाएगी यहाँ पर सभी राज्य की candidate जो है, यहाँ पर आवेधन कर सकते हैं तो चलिए main website पर पहले आप लोगों को मैं दिखा देती हूँ, जो application format दिया हुआ है तो इस तरीके का application format है, इसे ही आप लोगों को fill करना है कैसे भेजना है, कौन-कौन से subject की vacancy है, तो चलिए इस की बात कर लेते हैं तो सबसे पहले जो है subject आप देखिए, यदि आपका subject है, तो ही आपके लिए useful रहेगा अन्तितक वीडियो administration की vacancy है, middle school के लिए, उसके बाद senior faculty class 11-12 को पढ़ाने के लिए math, physics और chemistry की है post graduate teacher, English, math, physics, chemistry, history, geography, political science and legal studies तो अपने subject जो हैं देख लें, कैसे apply करेंगे, वो आपको अभी जानकारी दी जाएगी PZT में English, Hindi, Math, Physics, Chemistry, geography, history, Sanskrit, German and French की PRT में English, Hindi, Math, social science, computer science and librarian की vacancy है Pre-primary section के लिए, जो है, pre-primary section के लिए सभी subject ही होते हैं Physical education teacher में football, cricket, chess, martial art, यानि कराटे उसके बाद जो है, support staff, जिसमें library assistant की है Science lab assistant की है, lab assistant for ATL and computer data operator की तो ये सभी जो है subject मैंने आप लोगों को दिखा दी है अभी जो है, qualification क्या रहने वाली है, उससे पहले vacancy कहां से आई है तो मैं आपको बता देती हूँ salary मैंने आप लोगों को बता ही दी है, काफी अच्छी salary यहाँ पर जो की notification में दी गई है आप लोगों को salary के साथ में 69,700 जैसे head ministries के लिए दिये जा रहे हैं साथ में allowances भी मिलेंगे आप लोगों को as per central government काफी अच्छी salary यहाँ पर बताई गई है नीचे आप देखेंगे तो आप लोगों को vacancy open position आपको नजर आएगा इसे आप लोगों open कर लेंगे vacancy है modern Delhi international school greater faridabad नीचे आप आएँगे तो यहाँ पर आप लोगों को यह विज्यापन जो की main website से ही मैंने लिया है यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगा application form इसके नीचे ही मिलेगा इस तरीके का application format रहेगा जिसे आप लोगों को fill करना होगा ठीक है तो अब चलिए मैं आप लोगों को बाकी जो विज्यापन में दिया हुआ है उसे भी जो है देख लेते हैं qualification चेक कर लेते हैं administration के लिए qualification चाहिए पांच साल का PZT के लिए all subject के लिए B.TEC हो या फिर post graduate first class में होना चाहिए B.Ed भी जो है compulsory रहेगा TZT के लिए post graduate first class में साथ में B.Ed तो trained graduate teachers के लिए seat at या state at जो है यहाँ पर नहीं मांगा गया primary teachers के लिए भी जो है post graduate के साथ में B.Ed अभी जो है graduation अगर आपने की है N.T.T. किया है B.Ed किया है तो भी आप यहाँ पर eligible रहते हैं physical education teachers के लिए आपके पास B.Ed या M.P.Ed होना चाहिए support staff के लिए जो भी यहाँ पर staff की demand की गई है qualification, graduation या फिर 12th science stream से आपने किया हो 3 साल का experience है अभी बहुत सारी जो vacancy ऐसी होती है जहाँ पर experience जो है अगर आपके पास है तो ही आप जो है form apply कर सकते हैं पिसला वीडियो आप देखिएगा जिसमें without experience भी जो है आप लोग apply कर सकते हैं तो यह जो है school काफी अच्छा school है modern Delhi international school greater फरीदाबाद हर्याना भेजना होगा ठीक है एक बार दुबारा से जो है main website पर यह देखिए इस तरीके का application form है कैसे भढ़ना है तो यहाँ पर किस post के लिए apply कर रहे हैं आप यहाँ पर mention कर देंगे उसके बाद जो है अपना नाम date of work email id जरूर आप लोगों को लिखनी होगी ठीक है permanent address उसके बाद यहाँ पर simple ही है सभी चीज़े qualification यहाँ पर अपनी लिख देंगे professional qualification जैसे beard किया है आपने या अपने entity किया है delayed किया है जो भी मांगा गया है वो आप यहाँ लिख देंगे next जो है यहाँ पर अगर आपका कोई research work है publication है ठीक है अगर आपको कोई scholarship वगरा मिली है तो आप यहाँ पर लिख देंगे और नहीं है तो इसको blank जोड़ना है work experience तो मांगा ही गया है तो इसे आप blank नहीं छोड़ सकते ठीक है अब जो है कितनी salary की expected आप करते है games वगरा में आपकी कोई रुची है क्या hobby है को curriculum activity जो है यह सारी चीज़ें आप लिख देंगे next last में जो है sign करना है date डालना है और place का नाम लिखना है और यहाँ पर आप लोगों को जो notification मिल जाएगा और notification इस पर जो है आप लोगों को इसको जो है open कर लेंगे और यहाँ पर इसको बड़ा करना है जब भी बड़ा करते हैं तो यह थोड़ा यानि थोड़ा सा मुस्किल से ही जो है बड़ा हो पाता है तो आपको तो यहाँ पर email address चाहिए तो email address जो है यहाँ लिखा है info at the rate mdps87.com यह रहेगा email और इसी पर आप लोगों को send कर देना है application तो सारे vacancy जैसा के मैं आपको बताती रहती हूँ किसी में जो है experience नहीं चाहिए और ऐसी vacancy जो काफी अच्छे स्कूल के होती है वहाँ तो experience मांगा ही जाता है तो इतने सारे जो है वीडियो मैंने आप लोगों के लिए बनाए है बहुत ही जो है महनत होती है क्योंकि किसी भी जो है job को search करना vacancy का पता लगाना उसकी detailed information लेना इतना आसान नहीं होता है तो आप ज्यादा से ज्यादा जो है वीडियो को share करें ताकि जिनको भी job search कर रहे है जो भी student जिनको vacancy का पता नहीं लग पाता है तो उनके भी जो है जानकरी मिल सके चैनल को subscribe कर लें अगर नहीं किया है तो bell button को press जरूर करें तो उसी में जो है link वहाँ आपको मिलेगा school का ताकि आप लोग direct यहाँ पर पहुँच सके तो यहाँ पर आप लोगों को left side में apply now नजर आएगा इसमें तीन जो है dot आपको नजर आ रहे हैं three line नजर आ रहे है इस पर आप लोग क्लिक करेंगे थोड़ा सा नीचे आएंगे यहाँ पर लिखा है vacancy open position इसी पर जो है आप लोगों को click करना है और इस तरीके का vacancy जो है आप लोगों को यहाँ नजर आएगी इसे आप बड़ा कर लेंगे पड़ लेंगे नहीं तो वीडियो को जो है दुबारा से सुन लेंगे तो आप लोगों को सारी जानकारी मिल जाएगी नीचे जो है application form है इसे आप लोग open कर लेंगे download कर लेंगे और fill करना है आप लोगों को और email address जो दिया हुआ है उस पर आप लोगों को भेज देना है ठीक है तो सारी जानकारी जो है मैंने आप लोगों को प्रवाइड करवा दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में थेंक यू